मराथा भारत भूमी के वो योधा जिन के लिए उनका धर्म और कर्म उनकी वीद्दा है पेश्वा अधिनन्दन किया जाता है सहोतिया मला मैंने सुनाए जब पेश्वा अकेले मोहिम पर जाते हैं तो एक मस्तानी के साथ लोटते है मेरे जीवत में तुम ही हो और तुम ही रहो कि शस्त्र पूजन के समय आपने पेश्वा तलवर सदाशित को क्यों दी सदाशित को हर कदम हमेशा मराठा सामराजय के हित में ही रहा है आज हम पूरे हिंदुस्तान के शासक बन गए है मराठों की खलाफ जाने वाला कोई है ही नहीं इस सरजमीन पर एक है जहापना एहमद शाब दाली अब दाली के आने का बतलब है पूरे हिंदुस्तान पर आखवान इस बार एक लाग के फोज लेकर आ रहा है तो पिछनी बार जब वो यहां आया था तो यमुना का पानी साथ दिन तक लाल था मोरकत तक तो यह कोही नूर बड़ी मशक्कत से पाये जाता है जीनने इसे नहीं मिलता तलवारे कीच लो इस बार हमें उसे रोकना होगा एक बार इने हरा दियाना पहर तहली क्या पूरा हिंदुस्तान आपका वो एक नाप की फोल लिकर आ रहा है तो हम कोई आपके घर पर हमला करेगा तो आप शत्रों की संक्या गिनोंगे या पर पूरी ताकत के साथ उसका सामना करोगे हम मर्नाठों का सपाया करतेगे तो पेरा माले बंदू के आप इस बार अब दाली को ऐसा सबक सिखाओ कि वो दो बारा हिंदूस्तान की तरफ देखने की हिम्मत भी न करें मैं भी तुम्हार सब मुहीं पर चरूंगे सुख में पीछे राऊंगी और दुख में आगया जाऊंगी कि अबदाली को भी पता लग जाए कि अभी तक हमारे धर्ती में वीर यौता खतम नहीं हो है अब हमारे बीच कोई तर्या नहीं है अब हमारे बीच सरफ पानीपत की यह रण भूमी है तू जोटे से जमीन के टुकडे के लिए अपनी जान देने जा रहा है मैं इस धर्ती के मिट्टी के एक कड के लिए भी मरने को तैयार हूँ